स्प्लिट एसी के इंडोर को भी सर्विस कर दिया, आउटडोर को भी सर्विस कर दिया, यानी कि कम्प्लीटली सर्विस हो चुका है। लेकिन अगर उसमें क्या हो रहा है कि इंडोर का ब्लोअर भी स्पीड सही है, आउटडोर का फैन मोटर का भी स्पीड सही है, लेकिन फिर भी सक्शन लाइन पे ice आ रहा है, इसका क्या रीज़न है? कंप्लीट आज हम सीखने वाले हैं। छोटा सा वीडियो होने वाला है। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर जो कोई भी ना बताया हो, ऐसे टॉपिक पर वीडियो में लेकर के आता रहता हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो हम टॉपिक की बात करते हैं कि सक्शन लाइन पे ice क्यों आता है, आप क्या-क्या चेक कर सकते हैं। आपने बताया कि सर्विस हो चुका है एसी का, आउटडोर का स्पीड सही है, ब्लोअर कंडेंसर फैन मोटर का, इंडोर का ब्लोअर मोटर का स्पीड भी सही है, लेकिन फिर भी ice आ रहा है। यही सब चेक करना होता है कि इंडोर गंदा तो नहीं है, आउटडोर का फैन मोटर सही चल रहा है स्पीड में, या फिर इंडोर का जो ब्लोअर मोटर है वो स्पीड में चल रहा है, सब कुछ सही है। तो लास्ट में आपको क्या करना है, लास्ट में आपको क्या करना है कि इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है। इसकी कैपिलरी चोकिंग हो सकती है। कैपिलरी में अगर चोकिंग ब्लॉकिंग होती है तो इस तरह से सक्शन लाइन पे ice आता है। और इसका जो मेन रीज़न होता है ना, मेन रीज़न जो होता है इंडोर में ऑयलिंग होता है, इंडोर में या फिर आउटडोर में ऑयलिंग होता है। इसके, इसे फिक्स करने के लिए आपको कैपिलरी और ड्रायर फिल्टर निकाल करके पूरे सिस्टम को फ्लश करना होता है। आप चाहे नाइट्रोजन का यूज कर सकते हैं या फिर आप रेफ्रिजरेंट या फिर वर्कशॉप कंप्रेसर का यूज कर सकते हैं। वैसे तो नाइट्रोजन यूज करना सबसे बेस्ट होता है, सबसे बेटर होता है नाइट्रोजन से अगर आप फ्लशिंग करते हैं तो, क्योंकि उसमें ना अगर थोड़ा बहुत बूंद बूंद उसमें ऑयलिंग होता है, कचरा कहीं भी कोने कोने पे जमा होता है, उस सारे कचरे को ऑयल को निकाल करके बाहर फेंक देता है, क्योंकि नाइट्रोजन का जो प्रेशर होता है बहुत ज़्यादा होता है उसका प्रेशर। इसलिए कोई भी अगर पाइपिंग को अगर डस्ट है उसमें साफ़ करने के लिए, चाहे प्लम्बरिंग हो गया या फिर एयर कंडीशनर का पाइपिंग हो गया, उसे साफ़ करने के लिए नाइट्रोजन का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर नाइट्रोजन का यूज करते हैं और फ्लश करने के लिए, तो देखिए वहाँ पर करना क्या है, आपको फ्लश करना है पूरा सिस्टम इंडोर और आउटडोर। उसके बाद नया कैपिलरी ड्रायर फिल्टर, या तो आप उसी को फ्लश करके लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप नया लगाएं तो बेटर होगा। उसका भी चार्ज कर लीजिए, क्या उसमें आप जो बिल बना रहे हैं उस बिल में आप लिख लीजिए कैपिलरी और ड्रायर फिल्टर चेंज हुआ है। आपको करना क्या है, लॉन्ग टाइम तक आपको फिर उस एसी में फिर दोबारा कंप्लेंट नहीं मिलेगा, इसलिए आप उसे चेंज कर ही दीजिए, कर दें तो ही बेहतर होगा। तो ड्रायर फिल्टर और कैपिलरी चेंज करने से पहले सिस्टम को पूरा फ्लश करें, आउटडोर को और इंडोर को अलग। उस कंप्रेसर से कभी नहीं करना है, मैं हमेशा बताता हूँ, जो एसी में कंप्रेसर लगा हुआ है उस कंप्रेसर से कभी भी फ्लश नहीं करना है। उस कंप्रेसर को आप बाहर निकाल दें तो ही बेहतर हो, यानी कि उस उस लाइन को कट कर दें आप, ताकि कंप्रेसर से हो करके ना जाने पाए नाइट्रोजन या फिर कोई भी दूसरा एयर। तो आप फ्लश करके जितना भी ऑयल है पूरा निकाल करके उसे अच्छे से वैक्यूम करें वैक्यूम पंप से, और वैक्यूम करने के बाद उसमें वापस से गैस चार्ज करें, वो सिस्टम फिर से सही चलने चलने लगेगा। लेकिन फ्लश करते समय जब आप फ्लश कर रहे हो, सक्शन पे ice आ रहा था, यानी कि इनसाइड जो है, जो इंडोर में आउटडोर में ऑयलिंग होता है, कंडेंसर में कूलिंग कॉइल में ऑयलिंग होता है, उसके साथ में अगर ऑयलिंग नहीं है, ड्रायर फिल्टर और कैपिलरी चोकिंग नहीं है, तो आप कंप्रेसर की पंपिंग भी उसी समय चेक कर लें, क्योंकि सिस्टम तो खुला हुआ है, आसान है पंपिंग चेक करना। पंपिंग अगर लॉस होता है तो भी सक्शन लाइन पे ice आता है, और उससे क्या होता है कि कूलिंग नहीं हो पाता है, लंबे समय तक ice जमता रहता है, जमता रहता है, कंप्रेसर रन करता रहता है, क्योंकि वो सक नहीं कर पा रहा है, सक्शन खींच नहीं पा रहा है, तो डिस्चार्ज कहाँ से फेंकेगा। तो इससे होता है कि इससे ये होता है कि सक्शन और सक्शन प्रेशर और डिस्चार्ज प्रेशर दोनों एक समान हो जाता है, जिससे क्या होता है कूलिंग नहीं हो पाता है। तो कंप्रेसर चलता रहता है, चलता रहता है, कम वोल्टेज लेकर के चलता रहता है, लेकिन लेकिन वो होता क्या है कि कूलिंग नहीं करता है। तो कंप्रेसर की पंपिंग भी तुरंत चेक कर लें। इतना अगर चेक कर लेते हैं, कोई भी एयर कंडीशनर हो, अगर सक्शन लाइन पे ice आ रहा है तो ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा इतने के बाद। तो आप उसमें उसके बाद पंपिंग चेक कर लें, अगर पंपिंग लॉस है तो कंप्रेसर को रिप्लेस कर लें, रिप्लेस करें, नया कंप्रेसर डाल दें वहाँ पे। अगर पंपिंग सही है तो कैपिलरी और ड्रायर फिल्टर चेंज करके आप उसमें गैस चार्ज करें, उसके बाद आपका एयर कंडीशनर परफेक्ट चलेगा। उसके बाद भी अगर नहीं चलता है तो फिर आप मेरा वीडियो देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि तब मैं गलत हूँ, गलत नहीं हूँ, ये यही दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है। स्प्लिट टाइप हो, विंडो टाइप हो, उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है उसमें। किसी भी इंजीनियर को बुला लीजिए साथ में, इसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है। अगर सक्शन लाइन पे ice आ रहा है, जो मैं बताया हूँ, अगर इसको आप कर लेते हैं फॉलो, तो उसके बाद आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, कोई भी एयर कंडीशनर हो। ऐसा ऐसा कोई सवाल ही नहीं है कि ना हो फिर से सक्शन लाइन पे ice आने लगे। तो ये छोटी सी जानकारी थी, छोटा सा वीडियो था। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लें, ताकि ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाए सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।